Hello friends, welcome to preparation for all. आज कर रहे हैं हम english में स्पेशल वर्ड का पार्ट -7। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सिस्टम ऑफ गवर्नेंस, शासन के प्रकार। एब्सोल्यूटिज्म को क्या बोलते हैं? One person who holds all power, जिसमें एक व्यक्ति के पास सारे अधिकार होते हैं, उसे क्या बोलते हैं? एब्सोल्यूटिज्म। इसके और भी वर्ड्स हैं, तो देखिए ऑटोक्रेसी, ऑटार्की, डिस्पोटिज्म, टोटलटेरिज्म। तो इनको ये सारे वर्ड्स को क्या बोलते हैं? जिस, जिसमें एक व्यक्ति के पास सारे अधिकार होते हैं। Aristocracy, a privileged wealthy small group, जिसमें धनी एवं अधिकार युक्त व्यक्तियों का छोटा समूह शासन करता है। ब्यूरोक्रेसी, ऑफिशियल, अफसरों का वर्ग, अफसरों का वर्ग को क्या बोलते हैं? Bureaucracy. Dyarchy, two persons body rulers, जिसमें दो व्यक्ति या संस्थाएं शासन करती है, उसे क्या बोलते हैं? डायआर्की। जर्नोटोक्रेसी, एल्डरली मैन, जिसमें उमदराज, उमदराज लोग शासन करते हैं, मतलब जिसकी उम्र ज़्यादा है वही शासन करेंगे। हेरोक्रेसी, थियोरोक्रेसी, क्लर्जी क्लासेस, जिसमें पुजारी वर्ग शासन करता है, उसको क्या बोलते हैं हम? क्लेरोक्रा-, क्लेरिक्रेसी। मैटिक, मैटरियार्की, ओनली वुमेन, जिसमें औरतें शासन करती हैं उसको बोलते हैं। मोनार्की, किंग, जिसमें एक राजा शासन करता है उसको बोलते हैं। ओक्योलोक्रेसी, मोब, जिसमें भीड़ शासन करती है उसको बोलते हैं। ओलिगार्की, ए स्मॉल ग्रुप, जिसमें एक छोटा समूह शासन करता है उसको बोलते हैं। पेंटिसोक्रेसी, रूल ऑफ ऑल इक्वली, मतलब जिसमें सभी लोग समान रूप से शासन करते हैं उसको बोलते हैं। पेटार्की, ओनली मैन, जिसमें सिर्फ पुरुष शासन करता है उसको बोलते हैं। प्लूटोक्रेसी या टिमोक्रेसी, द रिच पीपल, जिसमें धनी लोग शासन करते हैं उसको बोलते हैं। स्ट्रेटोक्रेसी, द आर्मी, जिसमें सेना का शासन होता है उसको बोलते हैं। टेक्नोक्रेसी, टेक्नोलॉजिकल एक्सपर्ट्स, जिसमें तकनीकी रूप से कुशल लोगों को शासन होता है उसको बोलते हैं। आज के लिए इतना ही, thank you.